नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विवेक और आप सबका स्वागत है अथलीट च्वाइस पर तो आज हम लेकिया एक नहीं एक्सरसाइज जिसका नाम है लंजेस लंजेस जो में जो लंजेस का वर्क है वो है मेरे लोवर बॉड़ी में लोवर बॉड़ी को मजबूत करता है चा परफॉर्म अच्छा हो सके और उनके पैर मजबूत रहें जिससे कि वह रनिंग कर रहा हो रनिंग के लिए भी और किसी स्पोर्स में अगर वो है तो वो लंजेस जरूर करता है तो और हाँ वो लोग भी जो लोग जैसे घर में रहते हैं या जॉब पे जाते हैं सुबह जा कर सकते हैं यां की उनको भी ऑफिस जानाआ है चड़ना है काफी वॉक करना है और वह महिला है जो घर में रहती है अपना ओक करती है वह लोग भी लर्लॉ कर सकती है तो चलिए सुरू करते हैं तो दोस्तों, lunges करने के लिए जो main position क्या होनी चाहिए, जैसे कि हमारा head है, यह एकदम open ऐसे होना चाहिए, उपर की और, और chest open होना चाहिए, ना कि ऐसे यह ऐसे नहीं होना चाहिए, एकदम सीधा, open chest, उसके बाद right leg को, यह position, जो squat की position मैंने जो पिछले वीडियो में बताया है, वैसे ही, यह हलका सा, ऐसे, shoulder जितना, pair open होना चाहिए, उसके बाद यह जो, toe है, pair का, यह एकदम सामने, सीधा होना चाहिए, उसके बाद right leg जाएगा, आगे, यह, और उसके बाद, down करना है, यह, इस position में आना है, कि यह जो मेरा है, knee से लेके, यह, ankle तक, यह एकदम यह, इस तरीके से, और फिर up करना है, और फिर वाप प्रसाना है, इसी तरीके से हम left से करेंगे, left leg से, यह, same चीज, यह, आगे क्या, और यह, down, यह, सीधा होना चाहिए, main, यह, सीधा नहीं होता है, क्या होता है, कभी-कभी बहुत लोग करते हैं, तो वो इस तरीके से आ करना है, इसके आप क्या है, कि जो स्टार्टिंग में बेगिनर जो है, वो करते हैं, वो दो, तीन, चार कर सकते हैं, पांच कर सकते हैं, बागी जो प्रोफेशनल हैं, वो लोग तो ज्यादा-ज्यादा कर सकते हैं, पर इसके सेट्स ज्यादा करने हैं, रेफ्स ज्यादा कर ये संबश करने के जह सकते हैं कि दीप जाए लेकिन आराम वह पूलिए बिर्दर Commissioner को नीचा करने के लिए एक दम गिरिया कि घुटने में चोट लग जाए बस आराम से करना है सो ये था लगता कि आप रोगों से समझ में आया होगा और यह कुछ भी नहीं समझ में आता है तो और नई नई एक्सरसाइज लेके आऊं और लाइक तो जरूर बनता है बेल आइकन भी दबाईए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल सके मेरे एक्सरसाइज की तो वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद जैहिन जैभारण